हलो आपका स्वागत है एक नई वीडियो में हम आगे हैं वेनिस और हमने फ्लॉरिंस से ट्रेन ली थी हमें 250 किलो मेटर्स के डिस्टेंस कवर करने में तू आर्स लगे हैं अभी और हम स्टेशन पहुंचने ही वाले हैं अगर आप वेनिस और रहे हैं तो याद रखें कि यहां पर दो स्टेशन स filledgehen एक है वेनेट्या में आज्टरे वहां आपको नहीं उतरना है दूसरा स्टेशन हैम वेनेट्या सांथालोचीय यह आपको आना है वेनिस 118 तेटीन का एक ग्रूप है और जोगे महा एक मेन एक ग्रूब की इस पर्दिशन एक हम की बारा गय और यह जगह है वाहां से वाटर बस तैन्ड के लिए बस लेने वाले हैं यहां पर हम नए पास लिया है टिडिकेट 10 यूरो उगा यह पास 75 मिनिट्स के लिए वेलेड है हमने वाटर बस बोड कर ली है जैसा नाम सी पता लग रहा है वाटर बस बाटर पे चलती है और लोकली इसको वापोरेत तो बोलते है और यह वाटर टेक्सी के कमपेरिशन में वन तेंथ प्राइस है इसका तो काफी सस्ता मोड आफ ट्रांसपोर्ट है हम होटल पहुच गया है अपने और होटल में चेक-इन करने से पहले हम टेम्टेड थे कि आपको वीडियो दिखा जेते हैं व्यालतो ब्रिज की यह है व्यालतो ब्रिज बहुत जादा फेमस है और काफी मुवीज वगरे की शूटिंग यहां पर हुई है हम आगे है रियालतो ब्रिज के ऊबर और यह हमारा होटल हमने अपना सामान रख यहां पर अभी चेक-इन नहीं कर सकते हैं चल्दी आगे हैं चेक-इन अब 3 p.m पर शुरू करेंगे यह लोग और हम डोग 10 पर ही पहुच कहते हैं यह वो बस टॉप है जहां पर हम उतरे थ बज रही है यह यह मुरान अबरानो मैं ऐसे ग्लास वर्क के लिए फेमिस है तशारी वही से उन्होंने लाइपास में एक छोड़ा है लेंड है हम है पस टाइम नहीं अभी जाने के लिए कितने सुन्दर है हुच किया है क्वटाने क्या है कौन सा यहां करन किसा ड्रेस होगा क्या जानी को बच्छागी जागा हम अपना दिन शुरू करेंगे गंडोला राइट से और हमने गंडोला बुक कर ली है 150 यूरो ले रहे हैं ये 30 मिनिट्स के लिए तो बस हम चा रहे हैं अब हम आराम से मज़े से गंडोला में भूम रहे हैं इस अनाइस एक्सपीरियंस काफी अच्छा है एक ट्रडिशनल वे आफ ट्रेवल है यहां पर यह और तूरिस्ट के बीच काफी पॉपुलर रहे है तो हम गंडोला राइड ले रहे हैं अब से कि अच्छा है कि गंडोला थोड़ा से एक्सपेंसिव तो है लेकिन आप यहां आए तो आपको लोकल लोगों को भी सपोर्ट करना चाहिए जब आप गंडोला राइड लेते हैं तो यह ग्रैंड कनाल से होते हुए पीछे गलियों में आपको लेकर जाते हैं और आपको सराउंडिंग्स तो दिखी रहे होंगे यहां पर एसी चोटे-चोटे बहुत सारे किनाल से जिसके थू आपकी गंडोला जाती है और अभी इस वक्त पानी का स्तर जो है वो थोड़ा सा नीचे है और अगर आप यह दिवार पे देखें तो देखें निशान यहां है उपर तकाता पानी है इस तरह की बिल्डिंग्स है यहां पर और काफी पुराना शहर है बहुत ज़्यादा पुराना शहर है सामने वो छोटा ब्रिज दिख रहा है अभी हम उसके थ्रू गिजरेंगे ऐसे बहुत सारे ब्रिजेस हैं आपकर एक यह है ब्रिज यह पी काफी चाहिना तक गया था उस समय चंगेज खान का पूता कुबलेई खान वहां का राका था तो उसके अंडर काम करता था अभी हम निकल रहे हैं आगे के तरह पॉर वो सामने जो दिख रहा है आपको यह छोटा एक और ब्रिज है और इसके बाद ग्रैन के नाल आ जाईगी और हमारी यह जर्णी खतम हो जाएगी अब हम जा रहे हैं शहर को एक्स्प्रोर करने के लिए यहां से जाएंगे हम सेंट मार्क स्क्वेर आपको दिखाते हैं यहां चांदी जोग से भी छोटी गलिया है सारी यहां पर एक दिन लेकर रहे हैं पूरा सुभेज़ गलिया है यहां पर आप एक दिन लेकर रहे हैं पूरा सुभेज़ से शाम तर तो आप एदर पैदल पूरा घूम सकता अब इसली अंडियरंस तो चाहिए बिकर आप मेभी 15-20 किलोमेटर चाहिए तो यहां कंफरिबल श्यूज़ और अच्छा जजबा लेकर रहे हैं और तहने हां आपर प्रस्ते में हमें एची गुस्ता मिलगा और हम यहां से जलाटो लेंगे और जलाटो खाते में सेंट मार्क्स पैरिक तरफ जाएंगे इनका जलाटो बहुत अच्छा होता है हम एक ब्रेक ले रहे हैं अभी जलाटो एंजोई कर रहे हैं दमीन ताइम आपको दिखा देते हैं यहां पर इस शेहल कैसा है मोस्ती जो बिल्डिंग्स है या तो होटेल्स हो गई है यहां पर रेस्टरॉंस हैं जैसे यह वाला आड्रोग कैफे और यहां की पॉपुलेशन काफी कम है अगर पूरे वैनिस के बात करें जो की पूरे आइलेंड्स की अगर हम बात करें 118 तो 2.6 लैक पीपल हैं जो यह यहां पर 51,000 लोग ही रहते हैं तो काफी कम पॉपलेशन रहती है यहां आज 25 दिसंबर है Christmas Day इस वजह से mostly सारी शॉप्स बंद है हम यहां आ गए हैं square पे और St. Mark square सबसे बड़ा पियाजा यह square है Venice का और यह bell tower यह doges palace का हिस्सा है और सबसे उंची इमारत Venice की गई है और यह सामने St. Marks पर से लिगा है इसके बारे में हम अभी आपको और बताते हैं हम लोग इस वक्त है St. Marks square पर हमारे पीछे है St. Marks पर से लिगा इसके बारे में इसके बारे में इसके बारे में कि अबसा लिटिल इंट्रड़क्शन बारे में इसका नहीं बता है इसका नाम बता है Construction start वा था 1063 में and completion था 1617 में सेंट मार्क की सामने मुवती बना रखी है, सेंट मार्क जो थे वो जीजस के एक डिसाइपल थे, वेल आपॉस्टल में से नहीं थे, और ये एजिप्ट में जाके धर्म का प्रचार कर रहे थे और तब इनकी हत्या कर दी गई थे, फिर बाद में वैनिस से कुछ व्यापारी क चुरा ले और चुरा के लेकर आ रहे थे, रस्ते में तूफान आ गया और नाव डूबने को हो गए उन्थे, तो कहते हैं कि सेंट मार्क खुद प्रकट हुए और उन्होंने सब को बचाया, ये स्क्वैर काफी बढ़ा है, तो अब हम इधर सी की तरफ बढ़ रहे हैं, और ये राइट साइड पे डोजिस पहले से और लेफ साइड पे बसेलिका है, अब हम जा रहे हैं सी की तरफ और ऑफ टॉपिक, एक बात बता देता हूं कि अगर आप ट्रेन से वेनिस आ रहे हैं, तो आपको जैसा मैंने बताया था, वेनेजिया मेस्टर स्टेशन पे ना उतरें, हमने गलती कर दी थी, हम लोग वेनेजिया मेस्टर उतर गये थे, और वो में लैंड पे है, आईलेंड पे नहीं है, इस वजए से जो वेनिस का में शहर है, वो दूर है उससे काफी, तो हम लोगों को दूसरी ट्रेन लेनी पड़ी थी, और थोड़ा सा हैजल त । आपको दूसरी तरफ दिखाता हूंकि तूरज अभी ती चमक रहा है अब हम वापस लौट है है जा रहे है होटल के तरफ रस्ते में शॉप्स को हैं लेकिन सिफ डिस्प्ले पर ही चीजे दिख रही हैं शॉप्स सारी क्लोज थे आज बताया था मैंने आपको फ्रिस्मस दे है तो अगर आप आते हैं फ्रिस्मस के टाइम पर तो एक अच्छा आप एक दिन और लेकर रहे हैं, उससे आपको शॉपिंग आप्शिंस मिल जाएंगे हम अभी देख रहे हैं यहां पर चीजें क्या वेलिबल हैं ग्लास की काफी चीजें हैं, हम मुरानो बुरानो नहीं जा रहे हैं लेकिन मुरानो न बुरानो भी वेनिस के 118 इलेंज में से दो आइलेंज हैं जहां पर ग्लास वर्क होता है काफी, तो यहां आते हैं वेनिस वो एक दिन एक्स्ट्रा लेकर देटूर कर लेते हैं मुरानो न बुरानो का तो वो एक अच्छा एडिया होगा, अगर आपके पास ताइम है तो आप कर सकते हैं अभी मैं आपको सिर्फ वेनिस की गलियां दिखा लेता हूँ मोस्ती रेस्टरॉंट्स ही ओपन हैं और इसके अलावा बाकी सारी शॉप्स को प्लोस्ती हैं अधमने जान मिकले रहती हैं यहाँ पर ऐसा पुछ मिलग रहा है आपर शॉवनी कि नजी है लोग सो रहें हैं हाँ पर इसके पारफ्लाण को दो दो और भाता अपर मौसा महाला कि बहुत अच्छा है यहां पर सही बिल्फुल जगह में मिलती है मैं देखा है इतना भीन लग जाती है ब्रेजिस के चोटे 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 अपर फोटो किसमें वहाला जाती है लगरा जिसने इंशेंट सिटी में किसी है हम आये हैं मार्को पोलो रेस्टरॉन वेनिस में इनों ने ऊपर नोट लगा रखे हैं फूट सारे इस सिग्निफाइ करता है कि मार्को पोलो ने कितने साहे देश टेवल किये थे तो इस सिग्निफाइज टेवल यहां पर खाना बहुत अच्छा है तो अगर आप इदर आते हैं वेनिस में तो आप मार्को पोलो में खा सकते हैं इस अमेजिंग बढ़ी है खाना से तो ने खाना कैसा है खाना कैसा है यहां बज़ दो को ने वेजिटेरियन उडर किया है तो बेच खाना दूबना तुम्ह दूब मुश्किल जाता है तो हमने वेजिटेरियन खाना ओडर किया है और अब अम दोश को एज्यो कर रहे हैं चलिह से आजए के का से अब एक स्वा one day morning वोविस्टी यह ग्रैड कनाल है हम अपने होटल के टैरस से यह वीडियो बना रहे हैं हम रुके हैं, वोटल रियलतौ में यह रियलतौ बेज की सिर्मियोया का से लगते मिथे हैं काफी panoramic view है यहां से यह तो भी इवनिंग है इम पूपिंग के सुह है जादा बहतर व्यू आएगा एक वर नाओ रियाल्तों ग्रिज्ट रियाल्तों कुर जादा तर लोग हिस्ट्री से कम फिल्मों से जान रहे हैं यह फिल्मों में मुशिक वगारा में इसको लिखाया गया है अब जैनली स्पीकल इसको इसको फिटीन हंडड में रेनोवेट किया गया तससे पहले यह दो बार कॉलाब सोचका था पहले लकडी का था तो एक बार आग लग गए थी स्टीन हंडड में और फिर उसके बाद इस कि यह देकरेशन में अपना जो भी योगदा ही आओगा दिया होगा दिया होगा तो यह इसलिए फेमस है कि भाक पुराना है वेनस शहर नहीं वह तो 321 सम्थे में बसा था और हागी तर रश्म पुरान है कापी अशेशन है और अशीन गोगे लूप काना देख लिए भी आपि आपी शहर आपी भी है और आपि शहर आपी छहर आपी अपी शहर आपी है लागी भी आपी आपा देख दीए तो यह जाए this is a nice place to be. This marks the end of our day in Venice. हम लोग रेस्ट करेंगे और कल जाएंगे मिलान. मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में.